दोस्तों, आज मैं आपके लिए आसमान में घटने वाली पांच सबसे अजीबोगरीब घटनाएं लेकर आया हूं, जिनकी सच्चाई को जानकर आपका दिमाग चकरा जाएगा। वहीं आज तक इनका रहस्य कोई भी नहीं सुलझा पाया। Monster star. साल 2019 में साइंटिस्ट को अंतरिक्ष में एक विशाल तारा दिखा जो सूरज की तुलना में करोड़ों गुना ज्यादा चमकदार था, जिसमें से इतनी गर्मी निकल सकती थी कि पृथ्वी कुछ ही सेकंड के अंदर पूरी तरह से पिघल जाती और इंसान राख बन जाते। लेकिन असली रहस्य ये था कि आखिर अचानक से वो गायब कहाँ हो गया। कुछ थ्योरीज के अनुसार शायद वो ब्लैक होल के अंदर चला गया। Mothman. जिन लोगों को Mothman के बारे में पता नहीं है उन्हें मैं बता दूं, ये इंसान जैसा दिखने वाला एक दानव है जिसके पंख हुआ करते थे, जिसे सबसे पहले साल 1966 में देखा गया। लेकिन कुछ ही समय पहले एक व्यक्ति ने एक ऐसी फोटो खींची जिसमें Mothman कैप्चर हो गया, जिसके बाद उसने वो फोटो अपने लोकल न्यूज़पेपर वालों को भेज दिया, जिसके बाद ये अफवाह फैल गई कि Mothman वर्जीनिया शहर में आ गया। इस बारे में कुछ लोगों का मानना था कि ये कोई बड़ा चमगादड़ या फिर उल्लू है, वहीं कुछ इसे रियल Mothman मान रहे थे। Waterspouts. ये काफी खूबसूरत प्राकृतिक घटना है जिसे ज्यादातर लोग अपनी पूरी लाइफ में कभी नहीं देख पाते। लेकिन साल 2020 में लुसियाना नाम की जगह पर समुद्र किनारे से कुछ दूर छह पानी के बवंडर एक साथ आसमान से जमीन पर दिखाई दे रहे थे, जिन्हें देखकर ऐसा लग रहा था मानो जैसे धरती खत्म होने वाली हो। इन्हें हम वाटर टोर्नेडो के नाम से भी जानते हैं, जो पानी के अंदर बनते हैं, वो भी सिर्फ एक समय पर एक बार। वैसे मिशिगन नाम की एक जगह पर एक समय पर नौ टोर्नेडो को देखा जा चुका है। Frozen iguanas. क्या हो अगर आपके ऊपर अचानक से इगुआनास गिरने लग जाए। ऐसी घटनाएं कई बार लोगों ने अनुभव की है, जो कि ज्यादातर तेज सर्दी के दौरान होती है, क्योंकि ज्यादा सर्दी की वजह से ये जीव बेहोश होकर पेड़ों से नीचे गिरने लगते हैं। पर इससे इन्हें कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि सूरज के उगने के बाद जैसे जैसे गर्मी बढ़ने लगती है ये वापस से होश में आकर एकदम नॉर्मल हो जाते हैं, मानो जैसे कुछ हुआ ही ना हो। Alien in China. साल 2010 में एक फ्लाइट के पायलट को हवा में कुछ चमकता हुआ दिखाई दिया, जिसके बारे में उसने अथॉरिटी को इन्फॉर्म किया, जिस वजह से उस दिन करीब 18 फ्लाइट डिले हो गई। चाइना उस चमकती हुई चीज को अमेरिकी द्वारा छोड़ा गया रॉकेट मान रहे थे, पर थोड़ी देर के बाद वो चीज अचानक से गायब हो गई, जिसका रहस्य आज तक बना हुआ है। दोस्तों, मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेहनत लगी, पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकंड लगेगा, इसीलिए वीडियो को जरूर लाइक कर दें और वीडियो के नीचे एक लाल बटन है उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना।